जैहिंद एवरीवान वेल्कम बाक टो माई चानल दिस इस शिवांकी भट और आज की वीडियो में हमें कैसी कहानी की बात करने वाले हैं जिसको शायदी किसी को पता हो लिकिन सभी NCC के रिट्स को पता होना चाहिए यह स्टोरी है NCC की ब्रेवरी और करच की जब NCC के रिट् तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं 1965 इंडिया पाकिस्तान वार में NCC के रिट्स एक इंपोर्टन रोल प्ले कर रहे थे जैसा कि आप जब जानते हैं NCC को सेकंड लाइन ओफ डिफेंस भी कहा जाता है तो जब भी कोई वार होती है तो NCC के रिट्स हमीशे ऐसे टास्क में आगे आते हैं Similarly 1965 की इंडो पाकिस्तान वार में NCC के रिट्स एक इंपोर्टन रोल प्ले कर रहे थे के रिट्स सिविल डिफेंस टास्क में लगे थे और पूरे वार टाइम में NCC के रिट्स सिविलियन्स और मिलिटरी अथोरिटीज के साथ सेक्टर्स में हेल्प कर रहे थे साथ में फर्स्ट एड, सर्च और रिस्क्यू, एसेंशल सर्विसस जैसे कामों में भी NCC के रिट्स लगे हुए थे केरिट्स को आकाश वानी टेलेफोनिक एक्सचेंज और पोस्ट ओफिस में गार्ड बे काम पे भी लगाया गया था लेकिन इन सब केरिट्स के बीच से एक नाम जो अपने आउटस्टांडिंग इंस्टेंस ओफ करिच के लिए सामने आया वो था सार्जन प्रताब सिंग का 13 सेप्टेंबर 1965 को गुर्दासपूर रेलवे स्टेशन पे चार पाकिस्तानी एरक्राफ्ट ने डीजल ओईल और बाकी एक्सप्लोजिव्स ले जाने वाली माल गाड़ी पर बॉम्बिंग कर दी जिससे ट्रेन के कुछ हिस्से में आग लग गई आग इतनी भयंकर थी कि अगर वो जादा फैल जाती तो बड़ा एक्स्प्लोजिव्स हो सकता था जिससे आगे की सप्लाइज भी रुप जाती उस सिचुवेशन पे सही समय पर सार्जन प्रताब सिंग ने अपने साथी केरिट्स के साथ मिलकर उस आग के हिस्से को अलग कर दिया और बाकी एक्स्प्लोजिव्स मटीरिल से भी दूर कर दिया जिसमें ऐसा करते हुए केरिट्स ने खुशी-खुशी अपने जान चोखे में भी डाल दी और वहाँ पर कुछ केरिट्स घायल भी हो गए ये सभी काम साज़िन प्रताप सिंग की लीडर्शिप के अंडर किये गए थे जिसके लिए उनकी गैलंट्री और सेल्फियस डिवोशिन टू ड्यूटी के लिए 10th पंजाब बटालियन इने साज़िन प्रताप सिंग को 1966 में प्रेजिडेंट डॉक्टर राधा कृष्णन ने अशोग चक्र क्लास 3 से सम्मानित किया जोकी शौर चक्र के बरावर है तो कैसा लगा NCC किरिट्स की वीरता बरी गाथा सुनकर डेफिनेटली मोटिवेशन ही मिली होगी तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में विद फ्रेश नूव टॉपिक तिल देन स्टे मोटिवेटेड टेक केर जैहिंद